गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर वी.के.मिश्रा फ्रॉम gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. आप ध्यान से देखिए, HEARTBURN, acid reflux, GERD, ये टर्म्स आपने अक्सर सुनी होंगी। HEARTBURN अलग समस्या है, acid reflux अलग समस्या है एंड GERD अलग समस्या है। आज इनके बारे में बात करूंगा मैं। नाउ जब HEARTBURN की बात करते हैं तो सबसे पहले इस सच्चाई को समझ लीजिए कि HEARTBURN का हार्ट से कोई लेना देना नहीं है। जब भी हार्ट की, HEARTBURN की बात होती है, बहुत सारे लोगों को कंसेप्ट है कि ये हार्ट से कोई इसका लेना देना है, इसका हार्ट से कोई लेना देना नहीं है। जो HEARTBURN है, acid reflux है, GERD है, ये वास्तव में एक दूसरे से रिलेटेड है, ये सच्चाई है। ये कभी-कभी ये जो टर्म्स हैं ये इंटरचेंजेबली यूज होती हैं। कभी HEARTBURN को कोई बोलेगा acid reflux है, कोई बोलेगा GERD है, कोई बोलेगा सिर्फ HEARTBURN है, but they are not the same. ये तीनों बिल्कुल अलग-अलग चीजें हैं, इसलिए साइंटिफिकली इसको आज मैं एनालाइज करने की कोशिश करूंगा। नाउ HEARTBURN का जहां तक सवाल है, HEARTBURN एक सिम्टम है या लक्षण है। ये जो HEARTBURN है ये आता ही इसलिए है क्योंकि एसिड खाने की नली में आ जाता है और एसिड खाने की नली में आएगा या पेट के अंदर से जो गैस्ट्रिक जूसेस हैं खाने की नली में आएंगे तो ये खाने की नली की जो लाइनिंग है इसको इरिटेट करेंगे और इसे इरिटेट करेंगे तो एक जलन का सेंसेशन लेके आएंगे जो खाने की नली या चेस्ट में महसूस होगा। इसे कहते हैं HEARTBURN। ये वास्तव में हार्ट से इसका कोई लेना देना नहीं है। ये एसिड, गैस्ट्रिक जूस और जो खाने की थैली के कंटेंट्स हैं वो खाने की नली में आके इसकी लाइनिंग को जो इरिटेट करते हैं, उसके चलते जो जलन का सेंसेशन आता है जो यहां हमें महसूस होता है या चेस्ट में, इसे HEARTBURN कहते हैं। जो acid reflux ऊपर की तरफ आएगा तो HEARTBURN तो करेगा, यानी सीने में जलन पैदा करेगा। इसके अलावा ये खांसी करा सकता है, इंट्रैक्टेबल कफ करा सकता है, आपकी जो सांस है उसमें बदबू ला सकता है, बैड ब्रेथ कर सकता है, कभी-कभार ये निगलने में दिक्कत पैदा कर सकता है। ये बात बिल्कुल सही है कि HEARTBURN आपको लगातार बार-बार परेशान कर रहा है तो ये शायद इस चीज को सिग्नल देने लगता है कि कहीं आपको गैस्ट्रो ईसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज तो नहीं है या आपको GERD ऑलरेडी डेवलप तो नहीं हो गया है। क्योंकि अगर GERD है और आपने उसको ट्रीट नहीं कराया तो नंबर ऑफ कॉम्प्लिकेशंस डेवलप हो जाएंगे। GERD कुछ तरह की प्रॉब्लम है या गैस्ट्रो ईसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज जिसमें खाने की नली नीचे से एसिड के चलते डैमेज हो जाती है, ये उस तरह की प्रॉब्लम है कि अगर आप नहीं ट्रीट कराएंगे तो कॉम्प्लिकेशंस होंगे। जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उनको एक बार देखिए। नंबर वन, बैरेट्स इसोफेगस होने की संभावना है। जो बैरेट्स इसोफेगस है वास्तव में ये प्री कैंसरस कंडीशन मानी जाती है। जो खाने की नली का नीचे का पोर्शन है वो इंफ्लेमेशन हो जाएगा, छाले पड़ जाएंगे, इसे कहते हैं इसोफेजाइटिस।
कभी-कभी खाने की नली का जो नीचे का हिस्सा है वो सिकुड़ जाता है, नैरोइंग हो जाती है, इसे कहते हैं पेप्टिक स्ट्रिक्चर। कभी-कभार अगर ये बैरेट्स इसोफेगस आगे बढ़ी तो कैंसर के डेवलपमेंट की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर बहुत सारे घाव हैं तो उसे कभी ब्लड लीक करने लगता है, जो वॉमिटिंग में भी निकल सकता है या लेट्रिन के रास्ते भी पास हो सकता है या ब्लीडिंग हो सकती है। तो अगर बार-बार बार-बार जलन पड़ रही है तो आपके दिमाग में हमेशा एक ख्याल आना चाहिए कि कहीं मुझे GERD तो नहीं डेवलप हो गया है। नाउ HEARTBURN का जहां तक सवाल है, यह वास्तव में सिम्टम है। HEARTBURN किसी बीमारी का नाम नहीं है। जो HEARTBURN है वो सिंपल ACID REFLUX के चलते हो सकता है, ये GERD के चलते भी हो सकता है। सिंपल ACID REFLUX हुआ तो भी जलन होगी, GERD है तो भी जलन होगी। अगर ये आपको ACID REFLUX कभी कभार होता है, हफ्ते 15 दिन में एक बार हो गया, महीने में एक बार हो गया, ये चिंता की बात नहीं है और ये कहीं से भी कंसर्निंग नहीं है। इसके लिए ये अपने आप खत्म हो जाता है, आपको इसको कुछ करने की जरूरत नहीं है ये। लेकिन अगर जो नहीं ये बार-बार होता है और GERD डेवलप हो गया है तो इसको आपको ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो वास्तव में डेंजरस हो सकते हैं, इसको एड्रेस किया जाना चाहिए। नाउ HEARTBURN है क्या वास्तव में? जो HEARTBURN है, सामान्यतः तो यही कहा जाता है कि खाने की नली में जलन पड़ रही है, लेकिन इसके जो मीनिंग्स हैं वो हर आदमी के अलग-अलग हैं। कोई ऐसा समझता है कि यहां जलन होती है, कोई समझता है कि यहां तक जलन होती है, कोई समझता है खट्टा पानी गले में आ जाता है। ये वैरायटी सिम्टम्स लेके आता है, यानी जलन भी लेके आता है, इरिटेशन लेके आता है, पेन लेके आता है, यहां तक जो है ना कुछ अटका हुआ महसूस हो सकता है। इसके जो प्रेजेंटेशंस हैं वो भी अलग-अलग हो सकते हैं और हर आदमी का अपना अपना इंटरप्रिटेशन है। कुछ समझता है, समझते हैं कि हार्ट के चलते प्रॉब्लम हो रही, कुछ समझते हैं कि पेट के चलते प्रॉब्लम हो रही, कुछ समझते हैं लंग्स के चलते प्रॉब्लम हो रही, कुछ वास्तव में समझते हैं कि एसिड ऊपर आ रहा है इसलिए प्रॉब्लम हो रही है। ये जो बर्निंग सेंसेशन चेस्ट में आता है या ऊपर आता है, वास्तव में खाने की जो नली है, उसकी जो लाइनिंग है, उसकी जो सतह है या सरफेस है, ये वहां से आता है। और ये जो उस तरफ जो आता है वो हमारे जो ये बोन है या स्टर्नम है, इसके पीछे आपको जलन महसूस होगी, यहां से लगा के यहां तक जहां मैंने आपको दिखाया है। नाउ अगर ये जो बर्निंग का सेंसेशन, ये HEARTBURN लंबे समय परसिस्ट करेगा एंड बार-बार करेगा, तो जो ACID REFLUX है और भी सिम्टम्स लेके आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट ये सोर थ्रोट लेके आएगा। जो रिगर्जिटेशन होता है, ACID REFLUX होता है, ये गले तक आता है। ये जो गले में पीछे के जो टॉन्सिल्स होते हैं या एडिनोइड्स होते हैं, इनमें इंफ्लेमेशन पैदा करता है और इनमें इंफ्लेमेशन पैदा करेगा तो वास्तव में आपको सोर थ्रोट परसिस्ट करेगा और आवाज आपको ऐसा लगेगा कि आवाज आपकी लगातार दबी हुई है। इसके अलावा आपके मुंह में बिटर टेस्ट आएगा, आपका खट्टा खट्टा पानी मुंह में आने का डर होगा। कभी-कभी जो गैस्ट्रिक कंटेंट है ऊपर की तरफ आते हैं तो मुंह में बहुत अनप्लेजेंट टेस्ट आता है जो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। नाउ कभी ऐसा भी हो सकता है कि आप जो निगलते हैं वो जो खाने की नली में जाता है तो कहीं अटकता महसूस होता है, इसे कहते हैं डिस्फेजिया। अगर आपको लगता है खाने की नली में ये अटकता है, नॉर्मली पास नहीं होता है, इसके साथ में जलन का सेंसेशन भी आता है, चोकिंग का सेंसेशन आता है या दर्द आता है निगलने में, आपको अपने डॉक्टर से तुरंत ही कंसल्ट करने की जरूरत है। जैसा मैंने पहले भी कहा कि सोर थ्रोट होगा, सोर थ्रोट होगा तो इट इज क्वाइट पॉसिबल कि लगातार खांसी हो। ये परसिस्टेंट कफ भी HEARTBURN के साथ आ सकती है। ये जो इस तरह का कफ होगा वो सबसे ज्यादा मॉर्निंग टाइम में होगा, तो खांसी होगी और साथ में यहां पे जलन भी हो रही है। इसका मतलब यह है कि आपको acid reflux के चलते सोर आई मीन, अ, जलन हो रही है और उसके चलते क्रॉनिक कफ डेवलप हो रहा है क्योंकि इस एरिया को इरिटेट कर रहा है। तो अगर आप ध्यान से देखें कि जो acid reflux है वो HEARTBURN लेके आ सकता है, GERD है वो HEARTBURN लेके आ सकता है, लेकिन HEARTBURN एक सिम्टम है। ये जो HEARTBURN जो सिम्टम है इसका हार्ट से कोई लेना देना नहीं है। ये खाने की नली में जो एसिड आ जाता है इसके चलते यहां जो जलन होती है इसे HEARTBURN कहते हैं। इसमें एसिड ऊपर की तरफ आ जाता है, खाने की थैली से खाने की कंटेंट ऊपर की तरफ आते हैं जो एक बर्निंग पेन का सेंसेशन लेके चलते हैं, और ये एसिड का जो इफेक्ट है वो कभी-कभी गले तक दिखाई देता है। तो HEARTBURN हार्ट से रिलेटेड नहीं है, HEARTBURN acid reflux के चलते हो सकता है, HEARTBURN वास्तव में GERD का संकेत हो सकता है। तो HEARTBURN जैसे सिम्टम को समझने में अगर ये वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं डॉक्टर वी.के.मिश्रा from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.